Greetings of the day friends, welcome to this session. आज कल के parents का अपने बच्चों के लिए उनकी health के लिए बढ़ते वे concern को देख कर, मैंने आज एक अनोखा सा topic चुना है. Fetal Health Protection from Maternal Health Pollution. याने की हम आपको ये convey करना चाहते हैं, कि आपके बच्चे की health आपके ही हाथों में हैं और आपकी जिम्मेदारी है. Maternal Health की यदि हम बात करते हैं, तो उसके environment को हम दो हिस्सों में बाट सकते हैं, जैसे कि हम अपने आम बातावरन को बाटते हैं, internal and external. जो internal environment है, body के अंदर है, उसके factors दो तरह के हो सकते हैं, non-modifiable and modifiable. Non-modifiable जो change नहीं हो सकते, जो permanent हैं, जैसे कि आपके parents ने जो genetic constitution आपको दिया, वो permanent है, उसको आप change नहीं कर सकते, और वही आगे आप अपने baby को gift कर देते हैं. Non-modifiable में तो genetic constitution आ गया, modifiable में जो आप acquire कर रहे हैं, आपने अपना वजन बढ़ा लिया, आप obese हो गए, you are hypertensive, आपका liver ठीक से काम नहीं करता, deranged function है, आपके हाथ में ये सब चीजें control करना था, लेकिन आपने किया नहीं. thyroid dysfunction आ गया, diabetes आ गया, ये वो factors हैं, जो आपने acquire खुद किये हैं, और आप उनको control भी खुद कर सकते थे, और अब यदि आपने control नहीं किया, तो आप उसको अपने आगे आने वाली generation को gift करने वाले हैं, तो internal environment में permanent and acquired factors हो गए, acquired आपके control में है, permanent आपकी control में नहीं है, external environment भी आपके control में है, अब external environment क्या हुआ, आपकी sedentary lifestyle, सुबह सोचना जाएंगे घूमने, सुबह सोचना हम योगा करेंगे, लेकिन उसके लिए तो उठना पड़ेगा, फिर आपकी dietary habits, जो की pattern भी ठीक नहीं है, quality भी ठीक नहीं है, फिर आपका bad habits, bad habits में alcohol हो सकता है, smoking हो सकती है, और ध्यान रखेगा, ये topic मैंने maternal health pollution बोला है, लेकिन father की भी responsibility है, तो बच्चा तो दोनों से ही आने वाला है, दोनों की गुण लेने वाला है, तो ये दोनों को ही ध्यान से रखना पड़ेगा, फिर आप सोच रहे होंगे, कि हम ये topic क्यों सुने, हमारे तो किसी काम का नहीं है, रुकिए, चलिए, हम नीचे से उपर की और ascend करते हैं, यदि आप adolescent age group में हैं, I am talking for both, the boy and girl, तो आपको ध्यान रखना चाहिए, कि आपकी family history क्या है, suppose आपकी family history में, आपके parents की side में, diabetes positive है, तो आपको मालूम होना चाहिए, कि वो आपको भी हो सकता है, और आप आगे भी दे सकते हैं, तो उसके लिए जो भी prevention की जा सकती है, वो आपको डॉक्टर की सलह से करना चाहिए, फिर आपको अपनी habits में, अभी से regularized होना चाहिए, इसके लिए हम word यूज करते हैं, comprehensive lifestyle changes, इसमें dietary habits, pattern, quality आता है, इसमें workout आता है, which includes mental and physical relaxation, इसमें sleep hygiene भी आता है, कि आपकी नेन पूरी होती होए की नहीं, और ठीक से होती है की नहीं, मेरे ख्याल से, मेरी personal opinion में, यदि हम केवल इस पर ही focus करें, तो यही आज की generation का सबसे बड़ा problem है, अब आप बड़े होते हैं, आपकी शादी हो जाती है, पर अभी आप pregnancy नहीं चाहते हैं, फिर भी आपको अपनी daily lifestyle regular रखना चाहिए, एक basic health check-up कराकर, डॉक्टर की सलहा से ये मालूम करना चाहिए, कि आपकी body का internal atmosphere कैसा है, आप उसको बहतर कैसे बना सकते हैं, ताकि जब आपकी अगली generation आए, तो आप उसको एक internal और external दोनों बहुत अच्छे से दें, आप अपने genetic constitution को जो baby को देंगे, उसको तो आप नहीं बदल पाएंगे, पर genes के चारों और का atmosphere, जिसको epigenetic कहते हैं, उसको आप बदल सकते हैं, ये आपके हाथ में हैं, और ये काम आपको आज से करना होगा, समझिए, आप अब शादी शुदा हैं, और आप प्रिग्नेंसी के लिए willing हैं, रुकिए, पहले एक बार pre-conceptional counseling तो कर लीजिए, मिलिए अपने gynecologist से, वो आपको as couple assess करेंगे, करने दीजिए ना, जमीन अच्छी होती है, तो बीज भी अच्छा लगता है, फसल भी अच्छी होती है, तो यदि आप चाहते हैं, कि आपकी pregnancy का outcome अच्छा आए, बेबी की health को लेकर अच्छा आए, तो आप उनसे मिलें, वो आपको assess करेंगे, आपके basic test होंगे, और वो आपको pregnancy के लिए तयार करेंगे, जो चीजें पहले जरूरी होंगी, वो आपको दी जाएंगी, उसके बाद आप pregnancy लीजिए, और फिर देखिए, आपका बेबी कितना healthy आता है, अब समझिए कि आपके तो बच्चे बड़े हो गए हैं, आप तो parents हैं, तो हमें क्या करना इस से, नहीं, आपको अपने बच्चों को motivate करना है, इस बात के लिए तैयार करना है, कि बाहर के वातावरण में जो कुछ भी pollution है, उसको तो हम कम नहीं कर सकते, पर अपने body के internal और external pollution को हम जरूर regulate कर सकते हैं, तो जो चीजे हमारी पकड में हैं, वो हमें करना चाहिए, और याद रखेगा एक ही मंत्र है, comprehensive lifestyle changes, बिमारी की बात तो तब आती है, जब वो diagnose हो, lab evaluation में आए, या clinical testing में आए, यदि आपके बच्चे बड़े हैं, और आप grand parents हैं, आपके grand children होंगे, तो देखिए, आप ये मत सोचिए, हम तो grand parents हैं, हमको क्या करना, नहीं, आपका influence आपके grand children पर maximum है, वो किसी की सुने ना सुने, अपने grand parents की जरूर सुनते हैं, तो क्या आपकी duty नहीं बनती, कि उनको बच्चपन से ही एक regular lifestyle के लिए अभ्यस्त करें, उनकी habit में लाएं, ताकि उनका adolescence, उनका adulthood एक healthy हो, और जब वो healthy होंगे, तो naturally आगे की generation अपने आप healthy होती चली जाएगी, और जो हम ये बाते करते हैं, कि health होना च सकते हमी रोग सकते हैं, पर हमें जागरूख होना पड़ेगा आज, और इस तरहे जब हम एक बेबी की health मदर के अंदर antinatal period में improve कर लेते हैं, तो मैं सोचती हूँ कि हम उस बच्चे को पूरा भविश्य अच्छा दे देते हैं, चलिए आज से शुरू करते हैं, थैंक यू कहाँ कि वान चाला उच्चे का बेपर देते हैं, पहाँ बागर चींवांधल देता हुई हू आज से उतती हैं, पहाँ होना हैं, जाखा आर चारते हैं मेंamos होना है कि वहाँ आजया आज हैं, झош तो ह trusts बष्या देतों sıegता। झाल झाल